दोस्तों ये जो पूरा wiring है, इस wiring में लेजर सेंसर का इस्तेमाल किया गया है, जिससे होता क्या है, यदि इन दोनों सेंसर के बीच में कोई भी टारगेट आता है तो ऑटोमेटिकली लैंप ऑन हो जाएगा और टारगेट के चले जाने पे लैंप ऑफ हो जाएगा। आप यहाँ पे देखिए, lamp on, lamp off, lamp on, lamp off. अब यहाँ पे जो हमारे पास में लैंप है, ये लैंप हमारा एसी पावर सप्लाई पे वर्क करता है, लेकिन ये जो मेरे पास में लेजर सेंसर है, ये सेंसर हमारा डीसी पावर सप्लाई पे वर्क करता है। तो किस प्रकार से हम डीसी सेंसर के जरिए एसी वाले लोड को चालू और बंद करेंगे, उसी के बारे में पूरा डिटेल से इस वीडियो के माध्यम से सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो लैंप है, इस लैंप को मुझे चालू और बंद करना है, वो भी सेंसर का इस्तेमाल करते हुए। और फिलहाल के टाइम पे जो मैं सेंसर इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये सेंसर मेरा लेजर सेंसर है। लेजर सेंसर में आपको दो टाइप का सेंसर मिलेगा, एक होता है ट्रांसमीटर और दूसरा होता है रिसीवर। यदि आप सेंसर के ऊपर में देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है टी एक्स, टी एक्स का मतलब होता है ट्रांसमीटर, और यहाँ पे लिखा हुआ है आर एक्स मतलब कि रिसीवर। तो ये जो ट्रांसमीटर और रिसीवर है, इन दोनों के बीच में यदि कोई भी टारगेट आता है तो इस कंडीशन में एक सिग्नल को जनरेट किया जाएगा और जो सिग्नल होगा उस सिग्नल को हम ला के इस वाले लैम्प को चालू और बंद करेंगे। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि जो मेरा लैंप है, ये लैंप मेरा एसी पावर सप्लाई पे वर्क करेगा, लेकिन ये जो मेरा सेंसर है, ये सेंसर मेरा डीसी पावर सप्लाई पे वर्क करता है। तो डायरेक्टली इन दोनों को हम कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। यदि मेरे पास में एक ऐसा सेंसर होता जो आउटपुट में एसी पावर सप्लाई को जनरेट करता, तो उस पावर सप्लाई को ले जाके इस लैम्प के साथ मैं कनेक्ट कर सकता था। लेकिन ये जो मेरा डीसी सेंसर है, इस सेंसर के जरिए आउटपुट में जो सिग्नल जनरेट किया जाएगा वो डीसी पावर सप्लाई वाली होगी। तो इसके लिए मुझे यहाँ पे बीच में एक स्विचिंग वाली डिवाइस का इस्तेमाल करना पड़ेगा। स्विचिंग डिवाइस के लिए आप चाहें तो relay, कॉन्टेक्टर या फिर आप चाहें तो solid state relay का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिलहाल के टाइम पे मैं यहाँ पे SSR का इस्तेमाल करूँगा और इसी के जरिए मैं इस वाले लैम्प को चालू बंद करूँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि जो मेरा लैंप है, इस लैंप का कनेक्शन कर देता हूँ इस वाले solid state relay के जरिए। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, मेरा जो यहाँ पे लैंप है, इस लैंप का जो फेज सप्लाई वाली वायर है, जैसे कि आप देखोगे ये वाला वायर फेज सप्लाई वाली है, तो इसको ले जाके ये जो SSR है इस पे यदि आप देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है 24 वोल्ट से लेके 380 वोल्ट एसी, और ये हो गया आउटपुट वाली पावर सप्लाई। इसके नीचे में आप देखोगे यहाँ पे इनपुट लिखा हुआ है। तो आउटपुट वाला जो टर्मिनल है उस टर्मिनल पे मैं इस वाले वायर को कनेक्ट कर दूंगा। तो इसको मैं लेके जाता हूँ और यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। अब ये जो लैंप है, इस लैंप का जो न्यूट्रल वाली वायर है, इसको हमें लेके जाना है और न्यूट्रल पावर सप्लाई के साथ डायरेक्टली कनेक्ट करना होगा।
फिलहाल के टाइम पे मैं यहाँ पे एस एम पी एस का भी इस्तेमाल करूँगा। ये एस एम पी एस मेरा ए सी पावर सप्लाई को डी सी में कन्वर्ट करेगा, जिसका इस्तेमाल मैं इस वाले sensor को पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल करूँगा। तो ये जो वायर है, इस वायर को मैं क्या करता हूँ कि ये जो मेरा एस एम पी एस है, इस वाले एस एम पी एस में जहाँ पे मैंने ए सी पावर सप्लाई का कनेक्शन किया हूँ, उसी वाले टर्मिनल के साथ इस वाले वायर को भी कनेक्ट कर देता हूँ। तो आप देखोगे यहाँ पे एन लिखा हुआ है, मतलब कि न्यूट्रल वाला टर्मिनल यहाँ पर है, तो इसी वाले टर्मिनल के साथ इस वायर को मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले तो टर्मिनल को ओपन कर देता हूँ। तो इस वाले वायर को ले जाके मैं यहाँ पे डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद SSR का जो पहला नंबर का टर्मिनल है, उस टर्मिनल पे हमें इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा, मतलब कि फेज सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा वायर का इस्तेमाल करूँगा। इस वाले वायर को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, मतलब कि फेज सप्लाई के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। और इसका जो दूसरा सिरा है इसको ला के solid state relay का जो एक नंबर का टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो इतना कनेक्शन करने के बाद मेरा जो ये solid state relay है ये यदि ऑपरेट होता है तो इस कंडीशन में मेरा जो लैंप है वो ऑन हो जाएगा और इसको ऑफ करने पे लैंप भी ऑफ हो जाएगा। अब यहाँ पे जो solid state relay इसको ऑपरेट करवाने के लिए हम यहाँ पे जो sensor इस्तेमाल करेंगे इसका भी कनेक्शन कर देते हैं। फिलहाल के टाइम पे मैं यहाँ पे लेजर sensor का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप चाहें तो दूसरे टाइप का sensor इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि आप चाहें तो यहाँ पर एक मिनट में आपको दिखाता हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे मैग्नेटिक sensor का भी इस्तेमाल कर सकते हो, आप चाहें तो कैपेसिटिव sensor का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर चाहे तो इंडक्टिव sensor का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा और भी बहुत सारे टाइप का sensor आता है, जैसे कि यहाँ पे इंडक्टिव टाइप का sensor है, थोड़ा सा डिफरेंट है। इसके अलावा यहाँ पे फोटो इलेक्ट्रिक sensor है, इसका भी आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा आप चाहें तो थ्रू बीम टाइप का जो sensor होती है उसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा आप चाहें तो फोटो sensor का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो जिस भी टाइप का आप sensor इस्तेमाल करना चाहो आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये जो पूरा sensor है, इस sensor को मैंने अभी रिसेंटली बाय किया हूँ, जिससे कि आप लोगों को नए नए टॉपिक पे हर एक कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन कर सकूं। यदि आप इन सभी sensor को बाय करना चाहते हो, relay को बाय करना चाहते हो, या फिर आप किसी प्रकार का टाइमर को बाय करना चाहते हो, तो आप सिंपली मेड टू ऑटोमेट वाली जो Website है इस Website पे जाके डायरेक्टली बाय कर सकते हो। इस Website पे आपको sensor, टाइमर, काउंटर, इसी प्रकार के और भी जो इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस होती है वो सभी डिवाइसेस आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जिसको आप डायरेक्टली बाय कर सकते हो। यदि आप इन सभी Electrical Product में से किसी भी Electrical Product को बाय करना चाहते हो तो सिंपली गूगल पे सर्च कर दीजिए मेड टू ऑटोमेट और सर्च कर दीजिए। सबसे पहला जो रिजल्ट आएगा उसी पे क्लिक करके आप डायरेक्टली इन सभी प्रोडक्ट को बाय कर सकते हो। या फिर आप चाहे तो ये जो मोबाइल नंबर है इस पे भी आप कॉल करके प्रोडक्ट को बाय कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो बाकी सब sensor है, इन sensor के बारे में मैं किसी और वीडियो में आपको पूरा डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा।
फिलहाल के टाइम पे हम केवल यहाँ पे ये जो लेजर sensor है इसके बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे जो ट्रांसमीटर वाली sensor होती है इसका wiring किस प्रकार से करेंगे। तो ये जो sensor है, इस sensor का जो केबल है इसमें आपको टोटल दो वायर मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे तो एक यहाँ पे ब्राउन कलर का वायर है और एक ब्लू कलर का वायर है। और जो यहाँ पे रिसीवर है, आर एक्स मतलब कि रिसीवर, ये जो रिसीवर है इस रिसीवर का जो वायर है यदि आप उसको देखोगे तो उसमें आपको टोटल तीन वायर मिल जाएगा। ये जो तीनों वायर है, इन तीनों वायर का जो कलर कोड होता है उसका एक मतलब होती है। जैसे कि ब्राउन वायर जो होता है उसको हमें पॉजिटिव पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करना होता है, ब्लू वायर को हमें नेगेटिव पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करना होता है। इसके अलावा यहाँ पे जो ब्लैक वायर है इसके जरिए हमें आउटपुट सिग्नल मिलेगा, जिसका इस्तेमाल हम किसी भी लोड को चालू बंद करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो रिसीवर है इस रिसीवर का टोटल तीन वायर है और ट्रांसमीटर जो है उसमें केवल दो वायर है। अब यहाँ पे जो दोनों sensor है, इन sensor का जो ब्लू वायर है उनको आपस में हम एक साथ जोड़ देंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे दोनों ब्लू वायर को हमें नेगेटिव पावर सप्लाई प्रोवाइड करना है। तो मैंने यहाँ पे ब्लू वायर को आपस में जोड़ दिया। इसके बाद जो यहाँ पे ब्राउन वायर है, इन दोनों वायर को आपस में ट्विस्ट कर दूंगा, जिससे कि एक ही साथ इन दोनों sensor को पावर सप्लाई मिल जाए। ब्राउन वायर में हमें पॉजिटिव पावर सप्लाई प्रोवाइड करना है, तो मैं क्या करूंगा, मेरा जो यहाँ पे एस एम पी एस है, इस एस एम पी एस में आप देखोगे यहाँ पे पॉजिटिव लिखा हुआ है, यहाँ पे नेगेटिव। तो ब्राउन वाले वायर को ले जाके हम पॉजिटिव वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। तो इसको मैं ले जाता हूँ यहाँ पे, और जो ब्राउन वायर है उसको मैं पॉजिटिव टर्मिनल के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। और ये जो ब्लू वायर है इसको ले जाके नेगेटिव वाले टर्मिनल पे डायरेक्टली कनेक्ट कर दूंगा। तो ये जो sensor है इस sensor को ऑपरेट करवाने के लिए पॉजिटिव पावर सप्लाई और नेगेटिव पावर सप्लाई के लिए मैंने कनेक्शन तो कर दिया। अब इन दोनों में से जो रिसीवर वाली sensor है इसके जरिए जो आउटपुट सिग्नल मुझे मिलेगा उसको ले जाके इस वाले लैम्प को चालू बंद करने के लिए कनेक्शन करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो ब्लैक वाली वायर है इसके साथ एक वायर का लूपिंग कर दूंगा। जैसे कि ये ग्रीन वायर है, इसको मैं यहाँ पे एक साथ जोड़ देता हूँ और जोड़ने के बाद इस वाले वायर को ले जाके इस वाले SSR के साथ कनेक्ट करना है। अब ये जो SSR है इसमें यदि आप देखोगे तो आपको यहाँ पर एक मिलेगा पॉजिटिव टर्मिनल, दूसरा मिलेगा नेगेटिव टर्मिनल। अब ये जो वायर है इस वायर को हमें कहाँ पे कनेक्ट करना है, इसको यदि आपको फाइंड करना है तो इसके लिए आप रिसीवर को देखिए। रिसीवर पे लिखा होता है कि आपका जो sensor है वो कौन से टाइप का है। जैसे कि इस वाले रिसीवर पे लिखा हुआ है यहाँ पे type P N P N O. P N P का मतलब ये होता है कि जो हमारा sensor है इसके जरिए हमें आउटपुट में पॉजिटिव पावर सप्लाई मिलेगा। और एन ओ का मतलब ये होता है कि जो हमारा sensor है वो एन ओ टाइप का है, मतलब कि जो हमारा sensor है वो यदि एक दूसरे के सामने में रहेगा तो इस कंडीशन में कोई भी आउटपुट सिग्नल जनरेट नहीं होगा।
लेकिन जैसे ही इन दोनों के बीच में कोई टारगेट आएगा तुरंत ही हमारा जो sensor है वो आउटपुट सिग्नल को जनरेट कर देगा। और जो हमारा यहाँ पे SSR है, इस SSR का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उस टर्मिनल के साथ इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। पॉजिटिव टर्मिनल पे इसलिए कनेक्ट करें क्योंकि हमारा sensor PNP type का है। यदि हमारा sensor NPN type का होता तो हम क्या करते हैं, ये जो वायर है इस वायर को ले जाके नेगेटिव टर्मिनल पे कनेक्ट करते हैं। लेकिन फिलहाल के टाइम पे हम PNP sensor इस्तेमाल कर रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे इस वाले वायर को पॉजिटिव टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे। अब ये जो SSR है इसको ऑपरेट करवाने के लिए हमें नेगेटिव पावर सप्लाई भी प्रोवाइड करना होगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली एक वायर इस्तेमाल करूँगा और इस वाले वायर के जरिए जो पावर सप्लाई जाएगा वो नेगेटिव पावर सप्लाई होना चाहिए। तो इस वायर को मैं लेके जाता हूँ और जो मेरा यहाँ पे SMPS है, SMPS का जो नेगेटिव टर्मिनल है उस वाले टर्मिनल के साथ इसको मैं डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल है तो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन वाले वायर को मैंने नेगेटिव वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया हूँ। अब ये जो पूरा इलेक्ट्रिकल wiring है ये wiring कंप्लीट हो चुका है। अब केवल हमें यहाँ पे इसका पूरा वर्किंग को चेक करना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मेरा जो SMPS है इस वाले SMPS को पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देता हूँ। अभी के टाइम पे आप देख सकते हो ये लैंप मेरा ऑन कंडीशन में है। ये लैंप ऑन इसलिए है क्योंकि मैंने इन दोनों sensor को आपस में एक साथ अलाइन करके नहीं रखा हूँ। लेजर sensor जो होती है, इस sensor में क्या होता है कि जो हमारा ट्रांसमीटर है, जैसे कि जो ट्रांसमीटर वाली sensor होती है, इसके जरिए एक लेजर लाइट निकलता है जिसको हमें रिसीवर पे रिसीव करना होता है। यदि इन दोनों का जो अलाइनमेंट है वो सीधा है, मतलब कि इसके जरिए जो लेजर बीम निकलता है वो यदि रिसीवर में रिसीव होता है तो इस कंडीशन में हमारा जो लैंप है वो ऑफ कंडीशन में रहेगा। लेकिन यदि इन दोनों का जो अलाइनमेंट है वो गलत है तो इस कंडीशन में हमारा जो लोड है वो ऑन कंडीशन में रहेगा। तो इन दोनों को मैं यहाँ पे अलाइन कर देता हूँ। अभी के टाइम पे आप देख सकते हो लैम्प मेरा ऑफ कंडीशन में है। अब यदि इन दोनों sensor के बीच में कोई भी टारगेट आता है तो इस कंडीशन में लैंप ऑन हो जाएगा और टारगेट के रिमूव करने पे आप देख सकते हो यहाँ पे लैंप ऑफ। आप यहाँ पे दोबारा देखिए, जैसे ही कोई टारगेट आया यहाँ पे तो हमारा जो लैंप है वो ऑन हो जाएगा और इसको रिमूव करने पे लैंप ऑफ। आप देखिए लैंप ऑन हो गया, ऑफ हो गया, ऑन हो गया, ऑफ हो गया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आप किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रिकल डिवाइस को बाय करना चाहते हैं तो मेड टू ऑटोमेट वाली जो Website है उस पर आप जाके Electrical Product को बाय कर सकते हो। उस Website का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, एक बार ज़रूर उसको चेकआउट कर लीजिएगा।